हनुमान ने काल के कारे में हस्तक्षेव किया था काल चक्र विप्रीत दिशा में खूम रहा था ग्रह नक्षत्र की स्थिती परिवर्तित हो गई थी काल देव, जिन ग्रह नक्षत्रों की स्थिती प्रभावेत हुई थी उन्हें मैंने यदावत कर दिया है उनके इस थिती को ठीक करके तुम ख्षमा के पात्र नहीं हो जाते हो हनुमान किन्तू कालदेव, हनुमान ने अम्रित की रक्षा करके हम सभी देवताओ पर बहुत बड़ा उपकार किया है देवराज मैं कालदेव की बात का समर्थन करता हूँ जो नियम तोड़ेगा, वो दंड का पात्र तो होगा ही और यदि नियम का पालन नहीं करना है, तो नियम बनाने की आवश्चक्ता क्या है? अगनी देव कर्म का उद्देश एबं परिणाम निर्धारित करते हैं कि कर्म करने वाला दंड का भागी है या पुरुसकार का पात्र और हनुमान के कर्म का उद्देश एबं परिणाम दोनों ही श्रिष्टी के हिद के लिए थे, कारण कुछ भी हो बात है नियम भंग करने के लिए दंड देने की मात्र ग्रहों के इस्थिती बदलने के लिए आप हनुमान को दंड का भागी बना रहे हैं यदि समस्त ग्रह काल चेकर में समा जाते हैं, तो क्या होता? इसलिए उचित ये रहेगा काल देव, कि आप हनुमान को क्षमा कर दे आप ग्रह अध्यक्ष होकर ऐसा कैसे कह सकते हैं? खाजा होई अध्यक्ष, अगर वो नियम का पालन कठोड़ता से नहीं करा सकता है, तो उसे अध्यक्ष बने रहने का कोई अधिकार नहीं अगनी देव करतव्यों और अधिकारों के बारे में आप मुझे ना ही समझाएं तो उचित होगा ये क्या हो रहा है? इनमें तो आपस में ही विवाद बढ़ने लगा अगनी देव काल देव, यदि अमरित अशुरों के हाथ आजाता, तो हम सब देवता अशुरों के द्वारा बंदी बन जाते हनुआन ने तो अमरित की रक्षा की है और आप उसको पुरुसकार देने के इस्थान पर उसे दंडित करने की बाप कर रहे हैं अनुआन के अच्छे कारे के लिए तो मैंने उन्हें अशिर्वाद दिया है पिता श्री चंद्रदेव किन्तु दियम भंग का दोश तो नहीं हर जाता उनके कारे से फुत्र बुद्ध, सत कर्म से अरजित की हुए पुर्णे पापों को शय कर देते हैं तो अच्छे कर्म दोश का निवारण क्यों नहीं कर सकते ? चंद्रदेव सत्य कह रहे हैं हनुमान दंड का पात्र नहीं है नियम तोडने का दंड हनुमान को मिलना ही चाहिए मैं हनुमान को दंड देकर ही रहूंगा नियम है तो यम है मेरी एक छोटी सी भूल इतने बड़े विवात का रूप ले लेगी ऐसी तो मैंने कलपना भी नहीं की थी कहीं इन में देव संगराम ना छिड़ जाए हनुमान को कोई डंड नहीं देगा यदि उसे डंड देने की कोई चेश्ठा भी करेगा तो उसे मेरे साथ युद्ध करना होगा पिता श्री हनुमान को नियम तोड़ने का दंड मैं अवश्य दूँगा श्रिष्टी का नियम ही है ये जैसी करनी वैसी भरनी अनुमान को नियम तोड़ने का दंड अवश्य मिलेगा यदि उसे दंड थोने से बचाने के लिए मुझे आपके विरुद्ध भी शस्त्र उठाने पड़े तो मैं शस्त्र उठाऊंगा पिता श्री हम शस्त्र उठाएंगे हम प्रीचर उठाएंगे हम प्रीचर उठाएंगे मेरे कारण, आप सब आपस में युद मत कीजिए काल देव, मैंने अपने पुद्र धर्म का पालन किया है मुझे मात्र मेरी मा का वचन पूर्ण करना था तो तुम अतनी मा का वचन निभाने के लिए हम देवताओं के भी नियम तोड़ दोगे क्या तुम्हारी मा हम देवताओं से भी बड़ी हो गई है क्या हाँ काल देव एक पुत्र के लिए उसकी मा का आचर उसका संसार होता है उससे बड़ा कोई नहीं होता काल देव काल देव, मेरी जननी देवी है मेरी मा मेरी स्रिष्ठी करता है मेरी मा वो नहीं होती तो मेरा जन्म भी नहीं होता मेरी मा से बड़ा कोई देवता नहीं सत्य है हनुमान माही तो श्रिष्टी करता होती है माना हो तो जगत ना हो पुत्र हो तो हनुमान जया जो मा की महानता को समझता है अपनी माता के चर्णों की सेवा करने वाला पुत्र मोक्ष का अधिकारी होता है हनुमान मात्रि भक्ति का अनुपम उधारन हो तूँ मा विधाता की सबसे सुन्दर रचना है मा संतान को जन्देने वाली सृष्टी के स्रिजन की सबसे बड़ी सूत्रदार है मा उसका आचल संतान के लिए स्वर्ग से भी अधिक सुगदाई होता है जिसमें पलकर ही संतान संसार को देखने और समझने योग्य बनती है यदि मा ना हो तो संतान ना हो ये संसार ना हो जिस प्रकार गजनन गणेश ने गौरी शंकर को सर्वोच स्थान दिया था उसी प्रकार हनुमान ने भी मा को सर्वोच स्थान दिया है माता पिता की सेवा इश्वर की सेवा है जो ऐसा करता है उसे किसी भी तीर्थ या दान पुन्ने की अवशक्ता नहीं होती वो मोक्ष का अधिकारी हो जाता है काल देव मेरी माने मुझे सीख दी थी कि माता पिता से बड़ा संसार होता है इसलिए मैं संसार की रक्षा करने ये तू जो कुछ भी कर पाया वो मैंने किया और उसी मध्य मुझे से कोई भूल हुई हो तो मुझे दंड स्विकार है सूर्य देव आप सब देवदाओं ने मेरा पक्ष रखा उसके लिए मैं आप सब का आभारी हूँ किन्तु मैं जानता हूँ यदि मेरी मा को ग्यात हो गया कि उनके पुत्र की कारण समस्त देवताओं में ये तुछड़ गया है तो उनने बहुत दुख होगा और उनकी दुख से बड़ा दंड मेरे लिए और कुछ नहीं होगा काल देव यही उच्चेत होगा कि आप मुझे दंड दे दें और इस विवाद को यहीं समाप्त कर दें मैं दंड के लिए प्रस्तोत हूँ हाँ हनुमान काल सभी का भविश्य गुप्त रखता है समय से पहले किसी को भी ज्यात नहीं होता कि काल कब कहां कैसे क्या कर सकता है तुम्हारा दंड भी तुमें तभी ज्यात होगा जब तुम्हारा दंड पूर्ण होगा अब जाओ, और अपने दंड पूर्ण होने की प्रतीक्षा दरू। जैसी आपकी इच्छा काल देव, मुझे आज्या दें। मेरी माँ व्याकुलता से मेरी प्रतीक्षा कर रही होंगी। प्रणाम काल देव। प्रणाम देव गणो। प्रणाम देव राज। प्रणाम काल देव, मुझे भी आज्या दीजे। प्रणाम प्रणाम देव, हनुमान के प्रणाम काल देव की एक ठोड़ता उचित नहीं है। दिवेश्वरी, भूप जहां पातिक के लिए असाहय होती है। वही संसार के लिए जीवन दाइनी शक्ती होती। ब्रिक्ष की छाया पथिक को सुखत प्रतीत होती। वही छाया ब्रिक्ष के नीचे उगने वाले पौधु के विकास के लिए बाधक होती। अतहा उचित अनुचित का दृष्टिकोण सबका भिन भिन होता है। वायू देव के सिदे में हनुमान के प्रती पित्रिभाव, सूर्य देव, चंद्र देव, हनुमान के कार्रेव को जगत का ल्यान से जोड़कर देख रहे है। तो दूसरी योज, शनी देख, काल देख, नियमों के पालन को प्रमुक्ता देते हैं। तो कुछ ऐसे भी हैं, जो उचित अनुचित का निंड्ने, अपने हैंकार से करते हैं। और अपने निंड्ने को ही सर्वो परी समझते हैं। मारे, उचित, उचित नहीं हुआ है, जो हुआ है। तुमने जो पिया है वो अमृत महीं, चंदर लोक का जल है। साधारन चंदरजल वरी स्थभावे। संसार के समस्त असुरों के सामने अपमान किया गया। आपके परमग्यानी रहवड का अपमान किया गया। और क्यू हुआ यह अपमान का करण है। वो जिसे आपने अपने शीष पर बठा रखा है। कपी चंदरदीव ने चला है मुझे। उतार कर फेख दीजिए उतक अपनी चंदर को अपने शीष से चंदरशीखर महादेव। अन्य था, मैं उतार कर फेख दूगा अपने शीष को अचाज दूगा आपने चंदरव में। तेरे अपमान के वक्त मौन बैठे हुए है ना आप। स्वाब मैं भी मौन होजाओंगा। सदा के लिए। मुझे अमरत चाहिए महादेव। अन्य था, मैं अपना शीष आपके चरणों में जाल दूगा। समय से पहले किसी को भी ज्यात नहीं होता कि काल कब कहां कैसे क्या कर सकता है। तुम्हारा दंड भी तुम्हें तभी ज्यात होगा जब तुम्हारा दंड पूर्ण होगा। अब जाओ और अपने दंड पूर्ण होने की प्रतीक्षा करो। अच्छा होता काल्देव दंड के विशे में बता देते, नाचाने क्या दंड देंगे वो, किस रूप में देंगे? भावन के द्वार पर कोई है, कुछ देखा सा प्रतीत हो रहा है ये. ये तो स्वपन वाला द्रिश्य है. सैनिक, ये कारे अद्धी आवश्यक है. शीग रो जाना चाहिए. कहीं है, पिता अश्री तो नहीं? पिता अश्री? ये चाहिए. श्वपन में जो रिखा दब तो सत्याव रहा है. श्वपन में द्वज महल के उपर से गिरा था. ये क्या? ये द्वज कहीं मेरे पिताश्री के उपर गर गया तो? कि ये तो ये उफने हैंकी हैंकी ह्याच्ताए. झाल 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 काल सभी का भविश्य कुप्त रखता है समय से पहले किसी को भी ग्यात नहीं होता कि काल कब कहां कैसे क्या कर सकता है तुम्हारा दंड भी तुम्हें तभी ग्यात होगा जब तुम्हारा दंड पूर्ण होगा अब जाओ और अपने दंड पूर्ण होने की प्रतीक्षा करो कहीं यह काल देव का दंड तो नहीं है। किंटु दंड मुझे मिल्ला चाहिए। भिदाशी पर संकट क्यों आया। और वो भी ठीक स्वापन के बादी। यह क्या पहली है। क्या करूं किस से पूछा स्वपन के विशे में नहीं मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा स्वपन के विशे में नहीं तो सब बहुत चिंतित हो जाएंगे क्या हुआ पुत्र अनमान यह क्या मेरा पुत्र हनुमान रो रहा है कितने हसुरों को परास्त करने वाला हनुमान सारी स्रिष्टी के संकट हरने वाला हनुमान रो रहा है कहीं यह दुरगटना किसी बड़ी अनुमानी का संकेत तो नहीं हनुमान यह क्या मेरा पुत्र हनुमान रो रहा है कितने हसुरों को परास्त करने वाला हनुमान सारी स्रिष्टी के संकट हरने वाला हनुमान रो रहा है पिता श्री अपनों की बीड़ा अपनी बीड़ा से भी अधिक दुख देती है यह दे कुछ छेण और विलम हो गया हो था तो पुत्र जिसका तुम्हारे जैसा पुत्र हो उसे कुछ नहीं हो सकता पुत्र हनुमान देखो सकुषल हुए अब कैसी चिंता पुत्र है क्या आप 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 क्या आप सब्सक्राइब क्या आप सब्सक्राइब यह द्वज वो भी उल्टा यह तो बहुत बड़ा प्शकुन है मात्र गिरा ही तो है इसमें अप्शकुन कैसा? इस प्रकार की घटनाई संकेत होती है भविश्य में होने वाले अच्छे बुरे समय का इस राज की अध्वज का इस प्रकार उल्टा गिर्णा वो भी राजा के उपर यह तो अश्रुप संकेत है अविश्य में होने वाले अन होनी का अंजना तुम छोटी छोटी बातों पे भाईविद हो जाती हो यह तो मात्रेक सैयोग था मैं घायल हो जाता यदि हनुमान समय रहते नहीं आता तो आओ हनुमान पिथा पुत्र मिलकर निकालते हैं इस धोज को मा आप जिंदा मत कीजिए आपका संकट मोचन हनुमान एस अब शगुन को अब शगुनने बदल देगा अब अपने अश्रू पोचिए चलो हनुमान यह लोदाजा और इसे इसके यथावत स्थान पे लगा दो जी पिदाश्री उस पर संकट आये कैसे धाल बने जिसके हनुमान उसका सदा रहे कल्यान मारुत जिसकी करते चिन्ता उसका बाल कौन करे बंका यह गा था महाबली हनुमत की रुचकर लीला राम बगत की जै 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 रगुननन्य राम जै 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 महाबली हनुमान के श्री नंदन हनुमान की जै अंजरासुद हनुमान की जै संकाट मोचन हनुमान की जै जै बनुमान ग्यान कुन सागर जै अभी सतिव लोक उजागर जै जै बनुमान ग्यान कुन सागर जै का पे सतिव लोक उजागर भूत अतुलित बलधामा अनुत्र ममन सुतन्हामा महाबीर विकरम बजरंगी गुमति निवान सुमति के संके जै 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 बनुमान क्यान कुन सागर जै का पे सतिव लोक उजागर पुत्र अनुमान, तुमने अपने पिताश्री की रक्षा की, मुझे तुम पर बहुत गर्व अरे हाँ, ये तो बताओ वहाँ देवसभा में क्या हुआ तुमने ग्रहन अक्षत्रों की स्थिति ठीकिया नहीं वो मा, मैंने ग्रहन अक्षत्रों की स्थिति, उनके साल पर सापित कर दी है और कालदेव से भेट हुई? हनुमान को नियम तोडने का दंड मैं अवश्य दूँगा मैं दंड के लिए रस्तो दूँ हाँ, कालदेव से मिला था मित्रो हनुमान, मित्रो हनुमान, मित्रो हनुमान मित्रो हनुमान, कुछ समय हम से भी मिल लिया करो चलो, आज बहुत इनों के पश्चात क्रीडा का आनंद लेते हैं हो, तुम नहीं रहते हो तो, क्रीडा में मन ही नहीं लगता नहीं, मेरा मन नहीं है जाहो पोत्र मित्रों के लिए भी कुस्सा में निकाल लो क्रेडा अच्छे स्वास्त के लिए आवशक है जी पिताश्री मादर, रिखार करिये मेरा अच्छे रुक्या अच्छे रुक्या अच्छे रुक्या मत रोकिये मजे गुरुदेव मैं तब तक मादेव के चणों में शीष अरपन करता रहूंगा जब तक मेरी में मृत्ना हो जाए शान्त हो जाओ लंकेश शान्त हो जाओ अपमान की जोला थे मेरा रिदय ठादक रहा है और आप कहते हैं शान्त हो जाओ अम्रत चाहिए मुझे लंकेश कमल फुष सरोवर में ही खिलते हैं चटानों पर नहीं सदेव बल और छली काम नहीं आते लंकेश महा तपस्वी हो तुम अन्य को वर्दान प्राप किये हैं तुमने अपनी तपस्या से तुना तपस्या करो प्रसन्न कर दो प्रह्मदेव को तुम्हें अम्रित अवश्य प्राप होगा इससे उत्म अन्य कोई उपाय नहीं है लंकेश यदि सत्या है तुम घोर तपस्या करेगा रावण और मादेश किस्तान ब्रह्मदेव को विवश्च कर देगा कि वो लंकेश तशानन रावण को अम्रित देही दे मुत्रो अब तो बताओ क्यों कौन से क्रीडा का अनंद लेंगे कहो तो लुपाचुपी का खेल खेले किन्तो कंदुक प्रहार कैसा रहेगा थोड़ा ग्यान मुझसे भी लेलो हम सब मल्युद करें हम भी तो बड़े हो गए हैं आज हमारो मित्र हनुमान किन्वे चारो में खोया है कोई सो मस्या है क्या हनुमान हाँ हाँ मित्र बताओ कोई चिंता सता रही है क्या हनुमान थोड़ा ग्यान मुझसे भी लेलो मित्रे बड़े ही काम आते हैं जो बात तों किसी अन्य से नहीं कह सकते वो अपने मित्रों से तो कह ही सकते हो बोलो अनुमान यदि हल होता तो मैं अब तक इस समस्या का निदान कर ही लेता तुमने तो ना जाने कितनी समस्याओं को हल किया है हो सकतो है हम सब भी मिलकर तुम्हारी समस्या का हल निकालने नीर जैसा ग्यानी महराज जो है हमारे पास बताओ बच्स, क्या समस्या है तुम्हारी हर समस्या का निदान है निल बाबा के पास यादी मेरी मा और पिटाश्री को ये बात क्या धो गई तो वो बहुत दुखी हो जाएंगे मैं उन्हें और दुखी नहीं करना चाहता चिंता मत करूँ वाच तुम्हारी समस्या मेरे और मेरे इन शिश्यों के अतिरिक कहीं और नहीं जाएगी तुम निश्चिन्थ होकर अपनी बात बोलो पुत्र क्यानी बाबा, मेरी समस्या ये है कि मुझे दूस्व अपना आते हैं समस्या तो बड़े गंभीर है वाच मुझे चिंतन करना होगा तुम आये ग्यानी बाबा विराजी कुछ हल मिला रिश्चिवर हम निश्चिवर बाबा के पास सभी समस्याओं का हल है और वो है रिश्चिवर मतंग रिश्चिवर मतंग तो त्रिकाल दर्शी हैं वो तुम्हारे इस भयानक सोपनों के बारे में कुछ ना कुछ बता ही देंगे काल देव के दंड के विश्चा में कुछ ना कुछ तो इंगित कर ही देंगे तो अभी चलते हैं रिशिवर मतंग के पास चले हाँ, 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 चलो शौन्थ, किन्तु रिशिवर मतंग ध्यान मगन है उनका ध्यान भांग नहीं होना चाहिए काल देव ना जाने क्या तर्ड देंगे मेरे स्वपन का क्या अर्थ है कहीं मेरे परीजनों पर तो कोई संकट नहीं है मेरी दुविद्या दूर कर दें रिशिवर तो उच्छे थे हनुमा आओ पुत्र प्रणाम रिशिवर प्रणाम रिशिवर कल्याड हो पुत्र रिशिवर वो हमसे अर्थ है काल देव क्या दंडे देंगे दो स्पन का क्या प्रभा होगा यही सोच कर चिंतित होना हनमान इने तो सब क्या थे रिशिवर मतंग अवश्य हनुमान की दूविदा मिटा देंगे तुम्हारी चिंता अकारण नहीं है पुत्र हनुमान तो अपने कभी कभी भविश्य का दर्वन होता है तुम्हारा स्वपन भविश्य में आने वाले संकट का संकेत है पुत्र रिशिवर मतंग मैं किसी भी संकट का सामना करने के लिए प्रस्तोत हूँ किन्तो मेरे कारण मेरे प्रिये जनों को कोई कश्ट नहीं होगा ना रिशिवर मतंग आपका मोर मेरी और चिंता बढ़ा रहा है बताईए ना क्या छुपाओ आहे भविश्य के गर्व में हनुमान छत्र लगा लो तो धुप से रक्षा होती है जल भंड आरण करके चलो तुम्हार उथल भी पार कर सकते है फुथ समय रहते ही उपाय कर लोगे तो संकट से मुक्ति मिल सकती है अन्यथा काल का दंड तुम्हारे लिए बहुत बड़े दुख का कारण बन सकता है कितना भैंकर होता है काल का दंड जिसका अनुमान भी नहीं लगा सकता है हनुमान ये तो सत्य है माराज काल देव किन्तु आपने क्या सोचा है दंड के विशे में जित्र गुप्त जी आप भविश्य सहीता में देखकर बताईए कि हनुमान के परिवार में किसकी मृत्यू निकट भविश्य में होने वाली है रिशीवर आपको तो सम क्या थे तो आप भी कोई उपाई बताईए मेरी सहायता कीजे रिशीवर मतंग मैं कोई भी उपाई करने को प्रस्तोत हूं उपाई मात रेक है प्रतुंजे महादे की शरण भले ही अनुमान किसी के भी शरण में चला जाए किसी की सहायता प्राप्त करने का प्रयास करें किन्तु काल के धंड से कोई भी नहीं बचा पाएगा उसे नियम है तो यम है अडिग है यम का नियम बताईए चित्रगुप्त जी किसके जीवन का अंत निकट है हनुमान के परिवार में ये देखिए सुमेरू के राज परिवार में किसी भी सदस्त की आयू निकट भविश में पूर्ण नहीं हो रही है प्रभू अभी किसी की मृत्यू का योग नहीं है हनुमान के परिवार में यदि मृत्यू योग नहीं है तो बनाना होगा मृत्यू का योग ये क्या कह रहे है माराज काल देव कहीं आप अकाल मृत्यू की समस्त जीव धारा काल के हाथ की कट पुतलिया है जैसे काल चलेगा वैसे ही उन्हें चलना होता है किसी की आयू भले ही पूर्ण ना हुई हो अकाल मृत्यू के द्वारा किसी की भी जीवन लीला समाप्त करने का अधिकार है काल देव के पस मृत्यून जय महादेव हाँ अनुमाल मृत्यून जय महादेव मृत्यू जैसे महा संकट से मुक्ति दिला देते वही तुम्हें भी संकट से उबार सकते हैं पोत्र रिशिवार क्या मेरे परिवार पे कोई बड़ा संकट आने वाला है मृत्यू होगी अकाल मृत्यू हनुमान के पिता की हनुमान के पिता की हनुमान के मान पिता पिता की साहनुमान संकेत तो संकेत यही है किन्तो मेरे परिवार पर से किस पर संकट आने वाला है रिशिवार बढ़ाईए ना रिशिवार संकट किस पर होगा यह सोचने के स्थान पर तुम्हें यह सोचना चाहिए इस संकट के अंद का उपाय क्या है हनुमान इस जंबो द्वीप में इस्थित भारत वर्ष की भूमी पर अनेक ऐसे देवस्थान है जो तिर्थों के रूप में इस्थित है जिनके पूर्णे परताफ से बड़ी बड़ी आधि व्याधिया ही नहीं आसन्य मृत्तु भी टल जाती है अईसा ही एक तिर्थर स्थल है ब्रकंदू तिर्थ जहां प्रत्विंचे महादेव जेति लिंग के रूप में साक्षात वास करते हैं वास्था परिवार जाकर उनके दर्शन इवां पूजन करने से तुम्हारे परिवार पर आया हुआ ये संकट अच्छा तो ऐसा प्रताप है उस जोदिलिंग के दर्शन और पूजन में हाँ हनुमार असाध्य रोग आधि व्याधि अकाल मृत्यों हर प्रकार के संकट हर लेते हैं मृतुन जे महादेव अच्छा मृतुन जे महादेव क्यलाश वासी महादेव से भिन है है तो वही महादेव पुत्र किन्तु क्यलाश धाम हर भक तो नहीं जा सकता न पुत्र इसलिए उस अस्थान पर महादेव अपनी सभी शक्तियों के साथ जोत्र लिंग के रूप में स्थित इसी प्रकार अनेक देवी देवता विभिन स्थानों पर किसे न किसी लीला के द्वारा अपने अपने अंश के रूप में भक्तों के कल्याण के लिए स्थित हुए तो क्या उस्थान पर भी भगवान शिवजी के लीला हुई थी? हाँ पत्र उनका ये मिर्तुन्जय महादेव नाव एक बालक के कारण पड़ा एक बालक के कारण? एक बालक? बालक? रिशिवर आप मुझे उस बालक की कथा सुनाईए लुए क्दाचित वो सुनने से मुझे को युचित मार मिल जाए? हा रिशिवर आप मुझे वो अंगल, रिशिवर आप मुझे वो शुनीज़ा अच्छा सुनाता, सुनाता आओ, उस ब्रिख्ष के उचते बालक, आदिकाल में एक बहुत बड़े ते जस्ती रिशी थे, ब्रिकन्दो, उनकी कोई संतान नहीं एक समय की बात है, जब उए अपनी कुटिया के प्रांगण में ध्यान लगाए हुए बैठे थे, तो उनकी पत्नी मरुद मती पौधों को जल दे रही जहां रिशी पत्नी पौधों को पानी दे रही थी, वहीं कुछ बालक क्रिडा कर रहे थे जिने देखका रिशी पत्नी को अपनी संतान हिंता का दुख होने रगा था और यहादो अद्ध्ध्य को पौधे दो तो फूझे दो पौधे दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मरुदमती मरुदमती क्या हूँ अप्रिये ये जल तो यूही व्यर्थ में पह रहा है तुम्हारी पीडा मैं समझ सकता हूँ अरुदमती क्ये प्रभू उस व्यर्थ बहते हुए जल की भाती ही मेरा जीवन भी व्यर्थ ही निकला जा रहा है क्या हूँ अरुदमती मरुदमती उठो प्रिये मरुदमती दुखी मत हो प्रिये देखना उन क्रिडा कर रहे बालकों की भाती एक दिन हमारा भी बालक होगा जो तुमारे सुने आचल को अपनी किलकारियों से भर देगा कैसे होगा कब होगा स्वाम इतने वर्ष प्यतीत हो गए यही सुनते सुनते अब तो आयों भी पार हो चलिया प्रिये तुम देखना यह महादेवी हमारी बिगड़ी बनाएंगे यदि यह चाहे तो मरुतल से भी चल निकाल दे चट्टानों में भी पुष्प खिला दे मुझे महादेव पर पूरा भरोसा है और तुमने भी तो पूर्ण श्रद्दा और भक्ति से इनकी पूजा किये अब मैं इनकी परसनता के लिए घोर थप करूँगा यह भोले नात अवश ही अपने परसाथ से तुम्हारा आचल भर देंगे हाँ मेरी माँ भी मुझे कभी कभी कहती है कि मैं भी बोले बाबा का ही परसाद हूँ और फिर क्या हुआ? क्या भोले बाबा ने उन्हें संतान का वर्दान दिया? हनुमार, तुम्हारे भोले बाबा तो सब की मनों कामना पूड़ करते हैं उन्होंने रिशी मिरकंडू को भी वर्दान दिया किन्तु वर्दान सहस्ता से नहीं मिलता उसके लिए उन्होंने वर्षों तक कठिन तपस्या की वो भी बहती हुई जिल में एक पाउं पर खड़े रहे एक पाउं पर? हाँ, वर्षा, धूप, शीत, कुछ भी हो उनकी तपस्या अनवरत चलती रहे वर्षों की घोर तपस्या के पश्चात अन्त तह वो दिन भी आ गया जब उनकी तपस्या अपने चरमत कोश पर पहुँच गे ओम आि से कच्या झाए Woran पुम नमहक शीवार ओम आम नमहक शीवार ओम नमहक शीवार नेतर खूलियर शीवर्म रिकंडू ऐसोफितस्तव करता रहात्व कर दो कर अलोजर। प्रभू भोले नात है शिप्षंकर आज आपने सुनी लिए इस दीन की पुकार प्रभू आपकी जेजेकार हो आपकी जेजेकार हो दीननात आपकी जेजेकार हो रिशिवर मृकंडू आपकी तपस्या सफल हुई कहिए क्या भिलाशा है हे देवेश्वर आप तो अंतर्यामी है प्रभू आप तो सबके हिर्दय में वास करते हैं आपसे कुछ भी नहीं छिपा है प्रभू किन्तु इच्छित वर्तो आपको प्रकट करना ही होगा रिशिवर हे प्रभू ना तो मुझे धनसंपदा की इच्छा है और ना ही राजपाट की अभिलाशा मात्र एक संतान का वर्दान दे दिजिये प्रभू प्रिशिवर मुरिकंडू आप संसार का कोई भी अन्य सुख मांग लीजिए आपको प्राप्त हो जाएगा किन्तु आपके भागे में संतान का सुख नहीं है आप तो सर्व समर्थ है प्रभू किन्तु यदि भागे की ही बात है तो उसे अपने कर्म और तपस्या से परिवर्तित किया जा सकता है प्रभू मैं और घोर तप करूँगा भगवन मुझे तपोफल के रूप में मात्र संतान की अभिलाशा है आपको और तपस्या करने की आवश्चक्ता नहीं है आप तपोफल के अधिकारी है मैं आपको पुत्र प्राप्ति का वरदान भी दूँगा किन्तु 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 क्या प्रभू रिशीवर आपको द्रण घ्याईयुपुत्र एबम तेजस्वी पुत्र में से एक विकल्पा चुनाव करना होगा डिरण घ्याईयुपुत्र चुनेंगे तो वो कदाच्चत तेजिन हो दुरूबल हो तेजस्वी पुत्र चुनेंगे तो उसकी आयू कम होगी अच्छा फिर क्या चुना रिशीवर्म्रे कंडू ने दीरगायु पुत्र या तेजस्वी पुत्र? अच्छा तुम सब बताओ, उन्होंने क्या चुना होगा, पिजस्वी पुत्र, जो विद्वान और अपने कर्मों से अपनी एवं अपने कुल की किर्थी को बढ़ाए, जिस पर माता पिता को गर्व हो, या दिरखायू पुत्र, जो बहुत लंबे समय तक जीवित तो रहे, क तुम क्या सोच रहे, वानमान? मेरी माने मुझे सदेव सीखती है, कि सदकर्म और सदगुणों से बड़ा और कुछ नहीं होता है, अपनी तेज और अपनी उर्जा से सब की साहता करो, मेरे पिताश्री ने भी मुझे सीखती है, कि भले ही पुष्प केवल एक दिन के लिए ही खेलता हो, किन्तु वो अपनी सुगंद से सब को आनन्दित कर देता है, अतहां मुझे प्रतीत होता है, कि स्वाय मुरिकंडू जी ने अवश्य तेजस्वी पुत्र की ही कामना कियोगी, हनमान, तुम्हारा कथन सकते है, रिशी मुरिकंडू ने भी गहरे विचार और मन्थन के वश्यार यही विकल चुना था, प्रभू, तेजस्विता की आयू अनन्द होती है, पुत्रियदी तेजस्वी होगा, तो अल्प जीवन में ही उन्नती के चरम को इस्पर्श कर लेगा, अपनी कीर्थी से जगत के लिए स्मर्डिये बन जाएगा प्रभू, दीरगायो पुत्रियदी तेजीहीन है, तो उसका जीवन वेर्थ है प्रभू, उसके जीवन काल में ही जगत उसे विस्मर्डित कर देगा, हे प्रभू, मुझे तेजस्वी पुत्र की ही कामना है, हाँ, तेजस्वी पुत्र ही साथक होती है, मैं भी अपने माता-पिता का तेजस्वी पुत्र बनूगा, मैं भी बनूगा, मैं भी बनूगा, मैं भी बनूगा, तुम सब अपने माता-पिता के तेजस्वी पुत्र बनना, किन्तु पहले पुरी कथा तो सुनलो मित्रों फिर क्या हुआ रिशीवर? फिर कुछ समय के पश्चात मिरकंडू रिशी एक पुत्र के पिता बन गए उनकी पत्नी पुत्र को पाकर सारा दुख भड़ा बैठे तो अब यहाग परियर के प्रेम्स उन्होंने अपने पुत्र का नाम रखा मारकंडे हां तैजस्वी पुत्र मारकंडे जिसकी कुणडली बनाने के लिए स्वयम देवर्षी नारत पधा रहे थे बालक मारकंडे तुम बहुत भागयवान हो सुयम देवर्शी तुम्हारी कुंड़ी बना रहे हैं यह हो गए शिशू के ग्रह गोचर आरायन आरायन रिष्षिवर में कंडू सूरेदेव के समान ते जस्री है आपका पुत्र मार कंडू इन कादिक मुन्यों की भाती ही विद्वान हो गाई हाँ देवर्शी इसका चौड़ा ललाट इसकी उवरी हुई ये नासी का इसकी तेजस्वी होने का प्रमान है इश्वर इसे दीरगायू प्रदान करे देवर्शी आपके मस्तक पर ये चिंता की रेखाएं तुरे को अनाया सी रहन लग जाए तो चिंता तो होती है रिशिवर्शी पूंडली के अनुसार मारकंडे अलपायू का पालक है अलपायू फीक से देखिए देवशी कहीं आपकी गर्णा में कोई तूटी कोई तूटी नहीं है देवी मारकंडे की आईयों मातर कस्वर्श की नहीं महादेव ने स्वे में मातर कस्व प्रदान किया है वो इतने शीगर मेरा आचल सुना नहीं कर सकते मेरे प्रभू में इतने निष्ठुर नहीं हो सकते महादेव इतने निष्ठुर नहीं है मरुगमती हमारे भाग में तो संतान का सुक था ही नहीं वो तो इश्वर की किर्पा है जो हमें ये आशिरवास प्रदान हुआ किंतु किंतु क्या स्वामी महाधेव ने मुझे से कहा था दीरगायो अध्वा तेजस्वी पुत्र में से मुझे किसी एक को चुनना होगा और मैंने मैंने तेजस्वी पुत्र को चुना किन्तु मुझे ये ग्यात नहीं था कि आयू इतनी अधिक अल्फ होगी मात्र दस वर्ष मात्र दस वर्ष एक एक दिन गिनती हुए बिताने होंगे ये दस वर्ष मात्रत के सुख के साथ हर शर्ण अपने पुत्र से बिचरने का अभाद जिवर्दान है या भी शाप ये कैसा वर्दान हुआ रिशिवर इतनी अल्पाईयू मात्रत दस वर्ष तो बाल्या वस्था में ही निकल जाते हैं तस वर्ष की अल्पाईयू में कोई कैसे हो सकता है तेजस्वी बालक क्या सेवा कर पाएंगे वो अपने मात्र पिता की पालको मरकंडे वास्तों में ही बहुत तेजस्वी बालक था तीन से पाँच वर्ष की आयू में उसने अपने पिता से समस्त वेद पुराणों का ज्यान प्राप्स कर लिया था माता की आचल का सुना पन्विट गया था पिता को भी एक धे मिल गया था उनके जीवन को जैसे एक नई दिशा मिल गयी थी एक बालक के आने से एक और मारकंडे का ज्यान दिन प्रते दिन बढ़ता जा रहा था तो वहीं दूसरी और उनकी माता मरुद मती की मनता भी पुत्र के लिए बढ़ती जा रही थी मनों पोण खिल उठे थे रिशे मिरकंडू और उनकी पतने के पांच बश का मारकंडे अपने माता पिता की सेवा में लगा हुआ था तोड़कर पुष्प लेकर आता पूजा के लिए यग्य की वेदी सजाता मा से पहले ही भाग कर जल्ले कर आता अपनी माता पिता की सेवा में उसे बहुत आनंदार आता मरुद मती, मरुद मती शीकर बहार आईए सत्या है रिशीवर अपने माता पिता की सेवा करने में तो मुझे भी बहुत आनंदाता है हाँ रिशीवर फिर क्या क्या उन्होंने किन्तु अब मारकंडी जी के पास तो केवल पांच वर्ष बचे थे रिशीवर फिर क्या हुआ रिशीवर बहार थे जैन्होंने मारकंडी जी के उन्होंने रिशीवर अज़के बहार आईए